आज हम आपके लिए लेकर आ हैं बेशन और आलू का ऐसा नास्ता जो कि आपको बहुत पसंद आएगा और फ्रेंट से खाने में बहुत स्वादिश्ट और बहुत क्रिस्पे होता है आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं या फिर वैसे भी इसे खा सकते हैं तो आए फ्रेंट सफें अबे दॉबत स्वादसार्मक नमक में डाला एका लावावा याज्वाएं भूदर को पश्चंगे हैं डाला इसे जीवटस तो नमक आपके टमगा है अगर आपके पास पास आंविलेब कर दूपे मिल जाएगा नहीं तो आप घर पे भी चली फ्लेक्स बना सकते हूँ और फ्रेंस यह और गैनिक को और फ्रेंस अब मैं इसे अच्छी से मिक्स कर लेती हूँ मैं इसमें धनिया पत्ती बाद में डालूँगी पहले मैं इसका बहुत ही बढ़िया पेस्ट बना लेती हूँ आप देख सकते हैं तो आप देख सकती हैं मैंने इसका बहुत ही पतला गोल बना लिया है आपको इसे और भी पतला करना है तो इसमें मैं और पानी गोल डाल देती हूँ तो देखे फ्रेंड्स आपको इसका गोल इस प्रकार बना लेना है जिस तुकार में आपको दिखा रही हूं देखें बिलकुल पतला घोल बनाकर टयार कर लेना है तो देखिए फ्रेंस, आपश्चिड अपने घोल को अपने पहन के अंदर डालनूगी तो फ्रेंस आप इसी तरह इसे कहला आपको इसे बिल्कुल लोकल इंपर पकाना है तो देखे फ्रेंड्स हमारे इबेशन का कोल बनकर तयार हो चुका है आप देख सकते हैं यह काफी टाइफ हो चुका है अब मैं इसे थोड़ी दिर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूं हमारा पेश्ट बिल्कुल ठंडा हो चुका है आप देख सकते हैं पर आपको इसे बिल्कुल ठंडा बिल्कुल नहीं करना है इसे हलका सा अंगरबर कियेगा और फ्रेंड्स यह दो बोईल की आलू है जो मैंने करश कर लिए हैं आपको इसमें आलू करके ही डालने हैं और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी को फ्रेंड्स अब मैं इसमें डालूँगी धनिया मैंने इसमें पत्ति बढ़ दी हैं इससे हमारे नाष्टे का जैक्षर बहुत ही अच्छा हैगा और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी तो देखिए फ्रेंस मैंने इस परकार के एक थाली ले ली हैं और थाली के अंदर मैं अब अपना ओल या घी आपके पास जो भी अवलेवर हो वह आप लगा लीजिएगा तो देखिए वीवर्स मैंने इसमें ओल लगा दिया है आप देख सकते हैं अच्छारों तरसी से ग्रेश कर दूँगी तो देखिए फ्रेंस मैं अब इसमें अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब मैं इसे एक थाली में निकाल लूँगी अब इसमें अपना जो कमी बनाया है इसलिए मैं इसे हाफ थाली में बनाकर पियार करूँगी मैंने इसके अदर आग मिक्स कर दिया है और तो देखिए अब मैं इसे न जुख दूँगी 15 मिट के लिए तो देखिए फ्रेंड्स अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी कटिंग आप किसी भी प्रकार की कर सकते हैं तो देखिए मैंने इसकी बहुत ही अच्छी कटिंग कर ली हैं अहीं अशारो के जाओ और अब इसमें से इक एक पीस प्रकार क missionary आप देख सकते हैं और अपने दूसरे प्लेट के दर रखने लूँगी तो देखिए फ्रेंड्स आप देख शते हैं झात्री प्रकार मेंने अब इसनलो फ्राई करूंगी तो देखे मैं इसे में आभ ऑफे टॉल डालुंगी अब इस अभी नास्तो को अच्छे से लूँगी तो इस जादा से तलना चाहते हैं तो इसमें एढे ज़्यादी ऊफे का सकते हैं मैंने में इसमें मेड्योम साणवें हएं मैं इसमें हलका सा नमक डाल देती हूं सबसे पहले मैं अपने ओविल को देख लेते हूं कि हमारा ओविल गरम है या नहीं है उसके लिए मैं छोटी ही टिकीस में डालेंगी तो आप देख सकते हैं हमारा ओविल गरम हो चुका है शायद अब मैं अपने दीरे दीरे टिकीया डाल दूँगी तो फ्रेंट्स आपको इसे देख फ्राई करना है चाल तरफ से अब मैं आपको दिखा रही हूं यह एक तरफ से अगर फ्राई हो चुकी हूगी तो मैंने पलट डूँगी करति हैं हैं कि मैं आपको मैंने ढれमी को चुकी है जह ऑनकि तो विल में आ pessim defect मैंने दमें कि दाओ क्भाब बल बल तो ऑंकिकी हूगी और खराई प्रॉप जगका हो प्रॉपभ ऑजया हुगी जहागे है तो जहगी तो आप देख सकते हैं हमारा नाजता चालो तर्फ से सिख चुका है देखी फ्रेंड्स अब इसे एक प्लेट में निकाल लोगी हमारा नाजता दोनो तर्फ से सिख चुका है आप देख सकते हैं अब आप एक ही करकी सभी अपने पिसीज को निकाल लेंगे क्योंकि हमारा यह सेलो फ्राई हो चुका है तो देखिए फ्रेंड्स हमारा नासा बनकर तग्यार हो चुका है अब मैं आपको इन में से एक तोड़के भी दिखा देती हूं देखिए यह बहुत एक रस्पी और बहुत यह अच्छा बना हूए है आप देख सकते हैं आप इसे चटने के साथ यह आपको खाने में स्वाह इसने लगी वह नहीं आसताम करता है तो हुट कुमने लगफ करिजिए। शेयर किजिए और उच्टन को सुब्सक्राइब करना ना बोले ताकि आपको हमारी नहीं वीडियो का लिक मिलता रही तो फ्रेंड्स अगली एक नियो रेस्पिक साथ फिर से आप सुम्मला कात होगी तब तक के लिए नमेशकार